Hello friends, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Success Path पर बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। आपको पता है कि इस चैनल पर Civil engineering competitive exam से रिलेटेड जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं कंपटीशन में, जितने भी सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से रिलेटेड, उस सब्जेक्ट की चैप्टर वाइज आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कवर कराए जाते हैं। एक एक सब्जेक्ट आपका कवर हो चुका है बिल्डिंग मटेरियल, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी हमारी कंक्रीट की सीरीज चल रही है और वो सीरीज एज it is चलती रहेगी और बीच बीच में हम प्रीवियस ईयर के पेपर भी सॉल्व करते रहेंगे। तो अभी हम SSC JE की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। SSC JE के जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर हैं उसको हम ईयर वाइज सॉल्व करेंगे, एक एक ईयर का। 2005 से 2019 तक के सभी पेपर आपको सॉल्व कराए जाएंगे। तो ऐसे ही और वीडियो के लिए आप इस, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। SSC JE के 2005 में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, टेक्निकल क्वेश्चन हम केवल कवर करने वाले हैं यहाँ पर, नॉन टेक्निकल हम नेक्स्ट वीडियो में बाद में कवर करेंगे, टेक्निकल जब आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए हम देखते हैं 2005 में कौन-कौन से क्वेश्चन आपके SSC JE में पूछे गए थे। और जो SSC JE का ये क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव, ये सारे आपके UP triple S C JE के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। यहाँ से डायरेक्ट आपको क्वेश्चन SSC JE वाला यूपी ट्रिपल एस सी में पूछा जाता है, तो उसके लिए भी आपकी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। सुगठ्यता चार्ट निम्नलिखित के बीच संबंध बताता है। जो भी आपका प्लास्टिसिटी जो चार्ट होता है वो किसके बीच संबंध बताता है, ये हमको बताना है। तो सुघट्यता सूचकांक व तरलता सीमा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। यहाँ पर हम बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे क्वेश्चन के, डिटेल अगर आपको जानना है तो जो भी पीछे की वीडियो जो हमारी सीरीज चल रही है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। जो भी न्यूमेरिकल होंगे उनको यहाँ पर सॉल्व करा दिए जाएंगे। तो चलिए देखते हैं, ये हमारा ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, सुघट्यता सूचकांक व तरलता सीमा। जो सुघट्यता चार्ट आपका होता है, प्लास्टिसिटी चार्ट होता है, उसके बीच किसके बीच संबंध बताता है, सुघट्यता सूचकांक और तरलता सीमा, यानी कि जो आपका प्लास्टिसिटी इंडेक्स होता है और लिक्विड लिमिट होता है, इनके बीच का संबंध वो बताता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, किसी मृदा के समूह सूचकांक को ऋण मान में होने की स्थिति में क्या दिखाता है। अगर किसी मृदा का समूह सूचकांक ऋण मान में है तो ये स्थिति क्या दर्शाएगी, तो बी ऑप्शन आपका सही आंसर होगा शून्य। कभी भी ऋण मान में अगर है, समूह सूचकांक ऋण मान में है, तो उसकी स्थिति आपकी न ऋण से धन होगी और न ही ऋण हो सकता है, तो माइनस है तो माइनस में नहीं होगा। इसको हम शून्य दर्शाता है, शून्य हम मानते हैं, तो आप याद रखेंगे शून्य होगा, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक मृदा जिसका सुगठितता सूचकांक शून्य है को क्या कहा जा सकता है? जब आपका किसी मृदा का प्लास्टिसिटी इंडेक्स अगर जीरो है तो मृदा आपकी असुगठित कहलाएगी। ये ऑप्शन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, किसी मृदा के लिए सुगठितता सूचकांक व प्रवाह सूचकांक के अनुपात को क्या कहते हैं? किसी मृदा के सुगठितता सूचकांक और प्रवाह सूचकांक के अनुपात को हम कड़ापन सूचकांक यानी कि स्टिफनेस इंडेक्स कहते हैं। सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक मृदा में प्रतिशत वायुरंध्र तीस परसेंट की कोटि के हैं, इसकी सरंध्रता जीरो पॉइंट फोर है, तो उस मृदा का वायु अंश ज्ञात कीजिए। किसी मृदा का आपका प्रतिशत वायुरंध्र यानी कि एयर वाइड्स जिसको हम एन ए से डिनोट करते हैं आपका दिया गया है तीस परसेंट। अगर परसेंट हटा दे तो ये आपका जीरो पॉइंट थ्री जीरो हो जाएगा। और इसी तरह से इसका पोरोसिटी यानी कि सरंध्रता आपका स्मॉल एम से डिनोट होता है, ये दिया गया जीरो पॉइंट फोर। तो जो आपका प्रतिशत वायुरंध्र यानी कि एन ए आपका है जीरो पॉइंट थ्री जीरो और आपका स्मॉल एन यानी कि पोरोसिटी आपका है जीरो पॉइंट फोर। तो हमको क्या बताना है, एयर कंटेंट जिसको हम ए सी से डिनोट करते हैं एयर कंटेंट को, तो इसका जो फार्मूला आपका होता है एन इंटू एन ए, ये आपका यहाँ से होता है, यहाँ पर एन ए का फार्मूला होता है एन इंटू ए सी, ठीक है। तो यहाँ पर एन ए का formula N N into A C होता है और ए सी आपको निकालना है तो ए सी इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा, एन ए अपान एन हो जाएगा, एयर कंटेंट अपान पोरोसिटी। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं एयर कंटेंट आपका दिया है जीरो पॉइंट थ्री जीरो और पोरोसिटी आपका है जीरो पॉइंट फोर, तो यहाँ से हमारा आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव। आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, यानी कि जो एयर कंटेंट का मान पूछ रहा है, एसी का मान पूछ रहा है, A C equal to N A upon N या फिर N A equal to N into A C होता है, फार्मूला आपका है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। तो क्या फार्मूला आपका था, A C equal to N A upon N, यहाँ से आप कैलकुलेट करके निकालिएगा तो आ जाएगा। एन ए आपका जीरो पॉइंट थ्री है, ये वायुरंध्र, और एन आपका पोरोसिटी जीरो पॉइंट फोर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, हाइड्रोमीटर विश्लेषण में मेनिस्कस व परिक्षेपक सुधार क्रमशः होते हैं। जो मेनिस्कस और परिक्षेपक सुधार होते हैं हाइड्रोमीटर विश्लेषण में, वो आपके पॉजिटिव और निगेटिव यानी कि पहले धन और फिर ऋण, धन और ऋण होता है। इसी तरह के और भी सुधार है, इसका डिटेल हम बाद में देखेंगे। यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए आपका ए ऑप्शन सही है, हाइड्रोमीटर विश्लेषण में मेनिस्कस व परिक्षेपक सुधार, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं बार बार। तो आपके धन और ऋण, पहले पॉजिटिव प्लस और माइनस आपका होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, यदि किसी रेखा का पूर्ण वृत्त दिक्मान W1 है, यही पिछली रेखा के लिए W2 है, वह सीधे हाथ की दिशा में विचलन कोण D है, तब सही समीकरण को चुनिए। किसी, ये आपका क्वेश्चन दिया गया, सर्वे का क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, W one equal to W two minus D. Next हम देखते हैं, एक मृदा का रिक्तता अनुपात 0.9 है, इसकी सरलता होगी। ये बहुत छोटा सा फार्मूला है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सवाल से इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस फार्मूले पे रिलेटेड। तो जो आपका रिक्तता अनुपात है इसको हम स्मॉल ई से डिनोट करते हैं और सरलता को हम स्मॉल एन से, यानी कि पोरोसिटी को। तो यहाँ पर एक मान आपका दिया जाता है, दूसरा पूछा जाता है, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाते हैं। तो रिक्तता अनुपात आपका दिया गया है और सरंध्रता यानी कि पोरोसिटी आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ से आपका फार्मूला होता है, पोरोसिटी पूछ रहा है तो N equal to E upon one plus E. E का मान दिया आपका जीरो पॉइंट नाइन, यहाँ पर ई का मान रख लेंगे और हम कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जीरो पॉइंट फोर सेवन। कैसे हम कैलकुलेट करेंगे, zero point nine upon one plus zero point nine, इसी को आप कैलकुलेट करिएगा तो आपका आ जाएगा zero point four seven E upon one plus E, small N equal to होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, ईडीटीए परीक्षण को किसके निर्धारण हेतु प्रयोग किया जाता है? ये पीएचई का क्वेश्चन है आपका। ईडीटीए परीक्षण हेतु किसके निर्धारण हेतु प्रयोग किया, ईडीटीए परीक्षण किया जाता है? तो जल की कठोरता के निर्धारण के लिए हम ईडीटीए टेस्ट करते हैं। तो ए ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, यदि P किसी आयताकार छड़ जिसकी लंबाई L, चौड़ाई B व मोटाई C है में तनन प्रतिबल है तो आयतन विकृति होगी। आयतन विकृति यानी कि वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन आपको बताना है क्या होगा। P आपका आयताकार छड़ जो आपका यदि किस यदि P किसी आयताकार छड़ जिसकी लंबाई L, चौड़ाई B और मोटाई C ये दिया गया है तो इसमें तनन प्रतिबल है तो आयतन विकृति क्या होगी आपकी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, P upon E into one minus two mu, ये आपका आ, सही आंसर है, P upon E into one minus two mu. Next हम देखते हैं, भंजक बिंदु क्लोरीनीकरण वक्र में भंजक बिंदु वह बिंदु होता है जिसके लिए अवशिष्ट क्लोरीन की मात्रा क्लोरीन की एक दी गई मात्रा के लिए होती है। अवशिष्ट क्लोरीन की मात्रा क्या होती है तो ये आपको बताना है, अधिक होती है, न्यूनतम होती है, शून्य होती है, या फिर आपका डी ऑप्शन यहाँ पर है उस अवस्था में जबकि जल का क्लोरीनीकरण बंद कर देना चाहिए। तो डी ऑप्शन आपका सही आंसर है, उस अवस्था में जबकि जल का क्लोरीनीकरण बंद कर देना चाहिए। नेक्स्ट हम देखते हैं, ऐसा कुआं जो कि जमीन में किसी अपारगम्य सतह से होकर नहीं जाता है क्या कहलाता है? जो कुआं जमीन में अपारगम्य सतह से होकर नहीं जाएगा वो हमारा उथला कुआं यानी कि शैलो वेल कहलाता है, उथला कुआं कहलाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, फिल्टर एलम जिसे स्कंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है, ये क्या होता है आपका फिल्टर एलम? तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, एल्यूमिनियम सल्फेट। फिल्टर एलम जिसे स्कंदक के रूप में हम प्रयोग करते हैं वो आपका एल्यूमिनियम सल्फेट होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, पोटेशियम थायोसाइनेट का प्रयोग जल के नमूने व मानक विलयन दोनों को रंगीन करने में किसको ज्ञात करने हेतु होता है? जो पोटेशियम थायोसाइनेट है आपका, इसका प्रयोग जल के नमूने व मानक विलयन दोनों को रंगीन करने में किसको ज्ञात करने हेतु किया जाता है? तो लोहा को। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, बी कोली परीक्षण में ग्रीन लैक्टोज बाइल का उपयोग किया जाता है किसके रूप में? संभावित परीक्षण के रूप में। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक अवसादन टैंक में क्या होता है? सतह का क्षेत्रफल टैंक की क्षमता से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एक अवसादन टैंक में, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है, सतह का जो क्षेत्रफल होता है टैंक की क्षमता से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, दोहरे प्रतिबल सेक्शनों में इस्पात की कुल प्रबलन प्रतिशतता कितने से अधिक नहीं होनी चाहिए? तो देखिए 0.4% से अधिक नहीं होनी चाहिए। ये ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक शुद्ध आलंबित धरन को गहरा धरन माना जाता है यदि उसकी प्रभावी विस्तृति और पूरी गहराई का अनुपात किससे कम हो। तो देखिए इसको हम देखते हैं, एक जो शुद्ध आलंबित धरन यानी कि सिंपली सपोर्टेड बीम की बात कही जा रही है यहाँ पर, इसको गहरा धरन हम कब मानेंगे? यदि उसकी प्रभावी विस्तृति और पूरी गहराई का अनुपात किससे कम होगा तो उसको हम गहरा धरन मानेंगे एक सिंपली सपोर्टेड बीम को। तो गहरा धरन हम कम मानते हैं जब दो से कम हो। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, दो, दो से कम हो, क्या कम होगा? Effective span upon overall depth का जो अनुपात है वो अगर दो से कम होगा तो ये किसके लिए बात कर रही है? सिंपली सपोर्टेड बीम की बात हो रही है यहाँ पे। उसका जो प्रभावी विस्तृति और पूरी गहराई का जो अनुपात है अगर दो से कम होगा तो ये सिंपली सपोर्टेड बीम आपका गहरा धरन कहलाएगा। अगर यही कंटिन्यूअस बीम की बात कही जाती तो 2.5 होता आपका आंसर। 2.5 से अगर कम होता कंटिन्यूअस बीम में तो आपका गहरा धरन कहलाएगा। अगर उसकी प्रभावी विस्तृति और पूरी गहराई का अनुपात 2.5 से कम हो तो कंटिन्यूअस बीम आपका गहरा धरन कहलाएगा। लेकिन यहाँ पर सिंपली सपोर्टेड बीम की बात की जा रही है तो यहाँ पर दो से कम होना चाहिए। नेक्स्ट हम देखते हैं, लक्षणात्मक भार से उस भार का तात्पर्य है जिसके ढांचे या संरचना के जीवन में उस राशि से न बढ़ने की प्रायिकता के बराबर हो। कितनी राशि से न बढ़ने की प्रायिकता के बराबर है? तो बी ऑप्शन आपका सही आंसर है 95%। नेक्स्ट हम देखते हैं, प्रबलित कंक्रीट के अवयव जो कि पूर्ण रूपेण समुद्र जल में डूबे हों के लिए अतिरिक्त प्रभावी आवरण जो कि संहिता के द्वारा अनुशंसित है क्या है? चालीस एम एम। देखिए अलग अलग कवर होता है आपका। प्रबलित कंक्रीट के अवयव जो कि पूर्ण रूपेण समुद्र जल में डूबे हों के लिए अतिरिक्त प्रभावी आवरण जो कि संहिता के द्वारा अनुशंसित है क्या होगा आपका? चालीस एम एम माना गया है। डी ऑप्शन सही है। अलग अलग उसके लिए अलग अलग आपका कवर जो आपका होता है अलग अलग होता है, तो डिटेल हम बाद में देखेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं, द्विदेशिक स्लैबों के लिए विस्तृति और प्रभावी गहराई का अनुपात निकालने के लिए कौन सी हम विस्तृति लेते हैं, स्पान कौन सा लेते हैं, तो छोटी विस्तृति को लेना चाहिए। ये ऑप्शन आपका सही आंसर है। जो टू वे स्लैब होती है उसकी विस्तृति व प्रभावी गहराई के अनुपात निकालने के लिए तो उसमें जो हम स्पान लेते हैं वो हमको छोटा स्पान लेना चाहिए, छोटी विस्तृति को लेनी चाहिए। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक संपीड़न अवयव जो कि प्रबलित कंक्रीट सीमेंट का बना है के लिए दोनों तंतुनुपात बारह से कम हो तो इसे कहेंगे, इसे हम छोटा या लघु यानी कि शॉर्ट कॉलम कहेंगे। एक संपीड़न अवयव जो कि प्रबलित कंक्रीट सीमेंट का बना है के लिए दोनों तंतुनुपात अगर बारह से कम है तो उसे हम छोटा, इसे हम छोटा या लघु कहेंगे। देखिए ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, सिरे के प्रतिबंधों के बीच एक स्तंभ की बिना टिकी लंबाई स्तंभ की सबसे छोटी पार्श्विक माप के कितने गुने से अधिक नहीं होनी चाहिए? तो सिरे के प्रतिबंधों के बीच एक स्तंभ की बिना टिकी लंबाई स्तंभ की सबसे छोटी पार्श्विक माप के साठ गुने से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक शुद्ध अवलंबित या सतत धरन में लंबाई में लगे प्रतिबंधों के बीच की खुली दूरी पार्श्विक स्थायित्व के स्थायित्व के लिए किससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए? तो सी ऑप्शन इसका सही आंसर है, साठ बी अथवा दो सौ पचास बी स्क्वायर बाई डी से जो भी अधिक हो, ठीक है, साठ बी या दो सौ पचास बी स्क्वायर बाई डी इनमें से जो भी अधिक हो इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यानी कि बी का मान आपका दिया हुआ होगा और डी का मान भी आपको पता होगा, तो इसका मान रख के हम टोटल इसका मान निकालेंगे, इसका क्या वैल्यू आ रही है और इसकी क्या वैल्यू आ रही है, इनमें से जो जो भी अधिक होगा उससे आपका ज़्यादा नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट हम देखते हैं, नदी एवं बंदरगाह के मॉडलों के लिए सबसे प्रमुख हो सकता है कौन सा नंबर आपका सबसे प्रमुख होता है? Froude number. Option number A आपका सही आंसर है। नदी एवं बंदरगाह के मॉडलों के लिए आपका फ्राउड नंबर सबसे प्रमुख होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक पंकित द्रवमापी, जिसमें पंकित द्रवमापी किसको कहते हैं, टर्बिडिटी मीटर को कहते हैं, टर्बिडिटी मीटर जो आपका पीएचई में होता है, जिसमें नीली कोबाल्ट प्लेटों का प्रयोग होता है, यह आपका क्या है, बायली पंकित द्रवमापी यानी कि बायली टर्बिडी मीटर कहलाता है। एक आपका जैक्सन टर्बिडिटी मीटर होता है, ये अलग अलग होता है। तो इसके लिए एक पंक्ति, एक देखिए एक पंकित द्रवमापी यानी कि टर्बिडी मीटर, इसमें नीली कोबाल्ट प्लेटों का प्रयोग होता है, वो आपका बायली पंकित द्रवमापी कहलाता है। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, मानक साबुन के विलयन की मात्रा जो कि एक पानी के नापे गए आयतन में स्थिर तरीके से हिलाने पर स्थायी झाग बनाने हेतु आवश्यक होती है, संपूर्ण कठोरता को बताती है। कौन सी कठोरता किस विधि से होता है? तो ए ऑप्शन आपका सही आंसर है, डॉक्टर क्लार्क की विधि में। डॉक्टर क्लार्क की विधि में ये सारी बातें बताई गई हैं, तो ये ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, असीमित विस्तार की समानांतर प्लेटों के बीच के बहाव को माना जाता है। असीमित विस्तार की जो समानांतर प्लेटें उनके बीच के बहाव को हम द्विविमीय बहाव मानते हैं। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, कम दाब के अंतरों को नापने में एक मिश्रण जिसका आपेक्षिक गुरुत्व 1.10 है का प्रयोग किया जाता है। शीर्षांतर यानी कि डिफरेंशियल जो हेड का बढ़ाव है जो कि इस प्रकार मिलेगा, बराबर होगा। किसके बराबर होगा डिफरेंशियल हेड का बढ़ाव? तो ये हमको बताना है। एक आपका न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन है, इसमें हम देखते हैं कैसे हम करते हैं। जो आपका दिया गया है स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ मिक्सचर दिया गया है, इसको हम एस टू, ये आपका एस टू से डिनोट होता है वन पॉइंट वन जीरो। एक मान आपका दिया गया है स्पेसिफिक ग्रेविटी मिक्सचर का मान, तो यहाँ से आपका S two equal to one point one zero. और आपको पता है पानी का जो आपेक्षिक घनत्व होता है वो आपका क्या होता है, वन होता है। एस वन का मान हम मान लेंगे वन है, तो यहाँ से हमको इसका अंतर निकालना है, तो S two minus S one हम करेंगे, यानी कि वन पॉइंट, ऐसे देखिए वन पॉइंट वन जीरो में से अगर हम वन पॉइंट जीरो को घटाते हैं तो क्या आपका आंसर आएगा जीरो पॉइंट वन जीरो। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, जो अंतर आपका आएगा जीरो पॉइंट वन जीरो का। नेक्स्ट हम देखते हैं, अपरिवर्ती प्रवाह में क्या होता है, लोकल त्वरण शून्य होता है। अपरिवर्ती जो आपका यहाँ पर अपरिवर्ती प्रवाह है और उसमें लोकल त्वरण आपका शून्य होता है। ये ऑप्शन आपका सही आंसर है। अगला देखिए, एक बाल्टी जिसमें पानी भरा है वह जो कि एक स्थिर गति से अपने ऊर्ध्वाधर अक्ष के चारों ओर घूमती है कि घूमने से आपका क्या बनेगा, फ्री वर्टेक्स, फोर्स्ड वर्टेक्स या फिर दोनों ही। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, वलीय वर्टेक्स यानी कि फोर्स्ड फोर्स्ड वर्टेक्स बनेगा आपका। एक बाल्टी जिसमें पानी भरा है वह जो कि एक स्थिर गति से अपने ऊर्ध्वाधर अक्ष के चारों ओर घूमती है कि घूमने से आपका वली वर्टेक्स बनेगा। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक दाब पाइप यानी कि प्रेशर पाइप में हुप तनन जहां पी पाइप के केंद्र पर दाब, डी पाइप का व्यास और टी पाइप की मोटाई है को बताया जाता है। कितना होगा आपका ये हुप तनन? तो P D upon two T होता है। ये जो हुप तनन आपका होगा P D upon two T होगा। इसको हम हुप स्ट्रेस भी बोलते हैं। और जो आपका लॉन्गिट्यूडनल जो स्ट्रेस होता है वो आपका होता है P D upon four T. इसको हम ऐसे डिनोट करते हैं, देखिए हुप तनन जो आपका है इसको हम सिग्मा एच से डिनोट करेंगे। इसका मान आपका होगा P D upon two T. याद रखेंगे ये दोनों क्वेश्चन आपके सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं और इनमें कन्फ्यूजन भी होता है। तो हुप तनन के लिए हम याद रखेंगे हुप स्ट्रेस के लिए P D upon two T, और जो आपका लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस होगा सिग्मा एच आपका होगा जो सॉरी ये यल होगा, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस यल लॉन्गिट्यूडनल को डिनोट कर रहा है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा P D upon four T. तो ये दोनों हम याद रखेंगे। हुप के लिए आपका होगा two T, P D upon two T, और लॉन्गिट्यूडनल के लिए P D upon four T. तो यहाँ पर आपका हुप के लिए P D upon two T, option number A आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, मात्रकों की एमकेएस गुरुत्वाकर्षण प्रणाली में द्रव्यमान का मात्रक क्या है? एमकेएस, ये केवल एमकेएस के बारे में नहीं पूछा जा रहा है, ठीक है, एमकेएस गुरुत्वाकर्षण प्रणाली के बारे में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होगा, मीटरी स्लैग। एमकेएस गुरुत्वाकर्षण प्रणाली में द्रव्यमान का मात्रक आपका मीटरी स्लैग होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, भेदात्मक दाबांतर मापी में पारे का प्रयोग लाभकारी होता है जब दाब का अंतर होता है। दाब का अंतर क्या होगा कि पारे का प्रयोग लाभकारी होगा तो अधिक होगा। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। जब दाब का अंतर आपका अधिक होगा तो भेदात्मक दाब अंतर मापी में पारे का प्रयोग लाभकारी होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, जल में डूबी हुई किसी वस्तु पर लगने वाला उत्प्लावक बल बराबर होता है। जल में डूबी हुई किसी वस्तु पर लगने वाला जो उत्प्लावक बल है हटाए गए जल के भार के बराबर होता है। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, किसी मृदा में जल स्तर के बढ़ने से प्रभावी प्रतिबल क्या होता है? घटता है। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। जब किसी मृदा में जल का स्तर बढ़ता है तो प्रभावी प्रतिबल घटता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, त्रिअक्षीय परीक्षण में मध्यवर्ती मुख्य प्रतिबल होता है, क्या होता है? बी ऑप्शन आपका सही आंसर है, परिरोधी दाब के बराबर। त्रिअक्षीय परीक्षण में मध्यवर्ती मुख्य प्रतिबल आपका परिरोधी दाब के बराबर होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, मृदा के एक बड़े क्षेत्रफल के लिए पारगम्यता गुणांक की पूर्णतया राशि को निकाला जा सकता है किस परीक्षण से? पहला आपका दिया है स्थिर शीर्ष परीक्षण, पारगम्यता परीक्षण, दूसरा आपका चल शीर्ष पारगम्यता परीक्षण, तीसरा आपका है पंपिंग आउट परीक्षण या पंपिंग इन परीक्षण। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है, पंपिंग आउट परीक्षण से। नेक्स्ट हम देखते हैं, रीशन वेग में अपवाहित वेग किसी मृदा के लिए के बीच होता है। किसके बीच होता है? प्रथम सदैव अधिक होता है। रीशन वेग व अपवाहित वेग के बीच में प्रथम जो होता है, जो पहले होगा वो सदैव अधिक होगा। ये ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक जैसी विस्तृति व भार स्थितियों के लिए एक शिराबद्ध धरन में एक शुद्धालंबित धरन की तुलना में अधिकतम बंकन आघूर्ण होता है, कम होता है या अधिक होता है या बराबर होता है। ये आपको बताना है कि एक जैसी विस्तृति और भार स्थितियों के लिए, विस्तृति भी एक ही है, भार स्थितियां भी एक ही है, एक शिराबद्ध धरन में एक शुद्धालंबित धरन की तुलना में अधिकतम बंकन आघूर्ण क्या होता है? कम होता है। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, अपरूपण बल के परिवर्तन की दर बराबर होती है, किसके बराबर होती है? भार की तीव्रता के। डी ऑप्शन आपका सही आंसर है। अपरूपण बल के परिवर्तन की दर भार की तीव्रता के बराबर होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं, धरन के नमन के लिए एम बाई ई आई क्या दर्शाता है? धरन का जो बेंडिंग इक्वेशन होता है उसमें एम बाई ई आई आपका आता है और ये क्या दर्शाता है? इंपॉर्टेंट है ये, तो वक्रता को, कर्व को दर्शाता है, ये वक्रता को दर्शाता है। सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, कंजुगेट बीम विधि में एक वास्तविक धरन में एक साधारण बाहरी आलंब बदलता है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, एक शुद्धालंबित आलंब के रूप में। कंजुगेट जो बीम विधि है इसमें एक वास्तविक धरन में एक साधारण बाहरी आलंब एक शुद्धालंबित आलंब के रूप में बदलता है। डी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, वे तल जिन पर अधिकतम अपरूपण प्रतिबल होता है वो कौन, मतलब क्या होते हैं वो तल? वे तल जिन पर अधिकतम अपरूपण प्रतिबल होता है, तो पहला ऑप्शन दिया आपका प्रमुख तल, दूसरा दिया वे तल जो कि प्रमुख तल से 90 डिग्री झुके होते हैं, दो ऑप्शन आपके इधर हैं, वे तल जो कि प्रमुख तल से 45 डिग्री झुके होते हैं या फिर वे तल जो कि प्रमुख तलों से समानांतर होते हैं। तो सी ऑप्शन आपका सही आंसर है, वे तल जो कि प्रमुख तल से 45 डिग्री झुके होते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, पॉजो अनुपात की सीमा क्या है? जो पॉइजन रेशियो आपका होता है उसकी सीमा क्या है, यानी कि लिमिट क्या है, मैक्सिमम लिमिट क्या है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो zero point five zero C option आपका बिल्कुल सही आंसर है। अलग अलग मटेरियल के लिए अलग अलग पॉइजन अनुपात होता है। एक वीडियो हमारा इस पे है, Civil engineering के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उस पर हमारा एक वीडियो है जो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। उसमें सारे मटेरियल के पॉइजन रेशियो के बारे में भी आपको डिटेल बताया गया है किसकी कितनी होती है।
वैसे हम यहाँ पर एक पॉइंट जान लेते हैं जो इम्पोर्टेंट है पॉइजन रेशियो के बारे में। जो पॉइजन रेशियो की जो लिमिट होती है मिनिमम आपकी जीरो होती है और मैक्सिमम आपकी जीरो पॉइंट फाइव होती है, तो ये हम याद रखेंगे। और इन्हीं के बीच सारे मटेरियल की लिमिट आपकी पॉइजन रेशियो की बताई गई है, तो वीडियो आप जरूर देखिएगा, आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसका लिंक। तो यहाँ से आपको लिमिट पूछा जा रहा है तो मैक्सिमम आपका जीरो पॉइंट फाइव होगा लिमिट, मिनिमम पूछा जाता तो जीरो हो जाता, तो यहाँ पर आपका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक वर्गाकार ब्लॉक पर सरल अपरूपण आरोपित किया गया है, कण की रैखिक विकृति बराबर होगी, किसके बराबर होगी? अपरूपण विकृति के आधे की। सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, यंग मापांक व दृढ़ता मापांक एन के बीच संबंध को लिखा जा सकता है। इस पे भी हमारा उसी वीडियो में आपको डिटेल मिल जाएगा। यहाँ पर जैसे ई और एन के बीच में रिलेशन पूछ रहा है, ऐसे ही आपका ई और जी के बीच में रिलेशन होता है, ई और के के बीच में रिलेशन होता है, और ई जी और के तीनों के बीच में रिलेशन आपका पूछा जाता है। तो सारे फार्मूले आपको उस वीडियो में ही मिल जाएंगे, तो उसको ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए ई और एन के बीच में आपका रिलेशन पूछा जा रहा है, तो सी ऑप्शन सही होगा, E is equal to two N upon one plus mu. और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है, हर एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, संहिता के अनुसार संपीड़न अवयवों के लिए लेसिंग बार का तन्यता अनुपात कितने से अधिक नहीं होना चाहिए? जो लेसिंग बार का तन्यता अनुपात है आपका 145 से अधिक नहीं होना चाहिए, ये हम याद रखेंगे, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट हम देखते हैं, फील्ड रिवेटों के लिए रिवेटों और बोल्टों में अधिकतम अनुज्ञेय प्रतिबलों को संहिता के अनुसार कितना कम किया जाता है? कितना कम किया जाता है? तो दस परसेंट। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, संहिता के अनुसार अक्षीय तनन का अनुज्ञेय प्रतिबल जो कि न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में है, सेक्शनों के वास्तविक प्रभावी क्षेत्र के लिए जहां एफ वाई आपका न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में स्टील का न्यूनतम असफलता प्रतिबल है, कितने से अधिक नहीं होना चाहिए? तो zero point six F Y से आप याद रखेंगे, बिल्कुल इस क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है आपका zero point six F Y. F Y आपका क्या है? पराभव प्रतिबल है। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक तनन अवयव में अधिकतम तन्यता अनुपात संहिता के अनुसार कितने से अधिक नहीं होना चाहिए? तनन अवयव में कितने से अधिक नहीं होना चाहिए? तो चार सौ से। सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, इस्पात से निर्माण के लिए जहां द्वितीयक प्रभावों को बिना वायु या भूकंप से जनित भारों के लिए लिया जाता है, अवयव या जोड़ों में अनुज्ञेय प्रतिबलों को अनुशंसित मात्रा से कितना ज़्यादा लिया जा सकता है? तो पच्चीस परसेंट। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, छत्तीस एम एम व्यास के बोल्ट के लिए घटाए जाने वाले क्षेत्र की गणना के समय छिद्र का व्यास क्या लेना चाहिए? छत्तीस एम एम व्यास के बोल्ट के लिए घटाए जाने वाले क्षेत्र की गणना के समय छिद्र का व्यास हम क्या लेंगे? तो अड़तीस एम एम लेंगे। ये हम क्यों लेंगे अड़तीस एम एम? छत्तीस एम एम आपका दिया गया है और इसमें हम दो एम एम ऐड कर लेंगे। जब हमारा व्यास बी पच्चीस एम एम से कम होता है तो हम उसमें वन पॉइंट फाइव ऐड करते हैं और जब हमारा व्यास पच्चीस एम एम से अधिक होता है तो हम उसमें टू ऐड करके हम जो भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करते हैं। तो ये हम याद रखेंगे, जब पच्चीस एम एम से कम या पच्चीस तक है तो हम वन पॉइंट फाइव ऐड करेंगे और पच्चीस से अधिक है तो दो ऐड करेंगे। यहाँ पर आपका छत्तीस दिया गया तो यानी पच्चीस से अधिक है तो इसमें हम दो ऐड कर लिए तो अड़तीस एम एम आपका आंसर हो गया। सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, थियोडोलाइट की स्केल प्लेट होती है। ये आपका सर्वे से क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थियोडोलाइट की स्केल प्लेट आपकी क्या होती है? तो ये आपकी लोअर प्लेट होती है, नीचे की प्लेट। जो आपकी दो प्लेटें मिलती है थियोडोलाइट में, एक ऊपर होती है और एक इसके नीचे लगी होती है। तो जो ऊपरी प्लेट होती है इस पे आपके वर्नियर के मान यहाँ पर होते हैं, दिए होते हैं। तो इसको हम अपर प्लेट या वर्नियर प्लेट भी बोलते हैं। और जो नीचे की प्लेट आपकी होती है थियोडोलाइट की, वो हमारी लोअर प्लेट या स्केल प्लेट या मेन प्लेट, ये तीनों नाम नीचे की प्लेट का है। तो थियोडोलाइट की जो निचली प्लेट होती है, लोअर प्लेट होती है, इसको हम स्केल प्लेट भी बोलते हैं, मेन प्लेट भी बोलते हैं और लोअर प्लेट भी बोलते हैं, तो याद रखेंगे। और ऊपर की जो प्लेट होती है उसको हम वर्नियर प्लेट या अपर प्लेट बोलते हैं। तो ये आपका बी ऑप्शन सही होगा। थियोडोलाइट की स्केल स्केल प्लेट आपकी नीचे की प्लेट होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं, प्रिज्मी दिक्सूचक में अंशांकन शून्य से शुरू होता है, जो कि सुई के किस सिरे पर होते हैं वह ये अंका अंशांकन चलते हैं किस दिशा में। तो ये दो पॉइंट आपको बताना है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही आंसर है, दक्षिण और घड़ी की सुई के चलने की दिशा में। जो अंशांकन आपका, जो आपके नीडल बनी होती है नॉर्थ साउथ में, यहाँ पर आपका नॉर्थ होगा और यहाँ पर आपका साउथ होगा। तो साउथ पे आपका जीरो होता है, यहाँ से जो जीरो आपका होता है किधर होता है, साउथ में होता है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा दक्षिण। और ये अंशांकन किस दिशा में चलते हैं, तो घड़ी के चलने की दिशा में चलते हैं, यानी कि क्लॉकवाइज में चलते हैं। तो ये आपका सुई के घड़ी की, जो घड़ी की सुई होती है उसके चलने की दिशा में चलते हैं। तो ये आपका दूसरा ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा और ये आपका पहला, यानी कि दक्षिण में आपका जीरो होता है और घड़ी की सुई के चलने की दिशा में ये चलते हैं। तो सी ऑप्शन आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, एजीमत होती है, ये क्या होती है आपकी यथार्थ दिक्मान होती है। ये आपका एक्चुअल में होता क्या है एजीमत, इसको हम देख लेते हैं। जो आपका एजीमत है वह जो भी आपका ट्रू मेरिडियन आपका होता है और जो भी लाइन होती है, जो ट्रू बियरिंग को ही हम एजीमत के नाम से ही जानते हैं। जो सत्य दिक्मान आपका होता है उसको ही एजीमत के नाम से हम जानते हैं, यथार्थ दिक्मान या सत्य दिक्मान हम बोल सकते हैं। और ये होता क्या है, ये एक जो ट्रू मेरिडियन वाली लाइन होती है आपकी यहाँ पर, और एक जो अलग लाइन है, ये ट्रू मेरिडियन है और एक लाइन है, तो इन दोनों के बीच का जो एंगल बनता है ये हमारा एजीमत या फिर ट्रू बियरिंग कहलाता है, सत्य दिक्मान कहलाता है। तो सत्य दिक्मान को ही हम एजीमत बोलते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक रेखा ए बी का चुंबकीय दिक्मान आपका दिया गया है। ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन जो डब्ल्यू सी बी और आर बी पे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसको हम सॉल्व करके देखते हैं। आपका जो क्वेश्चन दिया गया है, एक रेखा ए बी का चुंबकीय दिक्मान आपका दिया गया है 132 डिग्री 45 मिनट और चुंबकीय दिक्पात आपका दिया गया डिक्लेरेशन का मान 10 डिग्री 20 मिनट वेस्ट। तो इस रेखा का यथार्थ दिक्मान या सत्य दिक्मान या फिर ट्रू बियरिंग हम कह सकते हैं, आपको बताना है। ट्रू बियरिंग का मान आपको बताना है यहाँ पर। और इस क्वेश्चन यानी कि इस टाइप के अगर कोई भी क्वेश्चन मिले तो आप बहुत ही कम समय में बहुत आसानी से कर पाएंगे। इस तरह के क्वेश्चन आपके SSC JE में हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसका एक सेपरेट वीडियो हमारा है, सर्वे के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक आपको दे दिया जाएगा। तो वहाँ से आप जाके देख लेते हैं, पाँच से दस मिनट का ही वीडियो है और वहाँ से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि डब्ल्यू सी बी से आर बी कन्वर्जन हम कैसे करते हैं और आर बी सी आर बी से डब्ल्यू सी बी कन्वर्जन हम कैसे करते हैं। बहुत ही हेल्पफुल है आपके लिए, एग्जाम में कभी क्वेश्चन आए तो आप बहुत आसानी से कर पाएंगे। तो चलिए हम इसको सॉल्व करके देखते हैं ये क्वेश्चन हमारा कैसे होगा। आपका चुंबकीय दिग्मान का मान दिया गया है यहाँ पर 132 डिग्री 45 मिनट। एक पॉइंट हम इसमें याद रखेंगे डिक्लेरेशन पे, जो डिक्लेरेशन अगर आपका वेस्ट में दिया होता, केवल एक ही पॉइंट आपको याद रखना है, वेस्ट में दिया है तो हम माइनस चिन्ह का यूज करेंगे, अगर आपका ईस्ट में दिया होता तो हम प्लस साइन का यूज करेंगे। केवल इतना ही आपको याद रखना है डिक्लेरेशन वाले क्वेश्चन में। अगर आपका यहाँ पर मैग्नेटिक बियरिंग दिया गया है, डिक्लेरेशन दिया गया है और ट्रू बियरिंग आपसे पूछ रहा है, तो आपका फार्मूला क्या होता है, true bearing equal to, true bearing equal to होता है आपका magnetic bearing plus minus declination, magnetic bearing plus minus declination होता है आपका दिक्पात। तो यहाँ से प्लस माइनस क्यों लगाए गए हैं, क्योंकि जब डिक्लेरेशन आपका ईस्ट में होगा तो यहाँ पर हम प्लस साइन का केवल यूज करेंगे, मैग्नेटिक बियरिंग प्लस डिक्लेरेशन। अगर वेस्ट में होगा तो हम माइनस का यूज करेंगे, इसलिए आपका है। तो यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा रहा है, मैं ट्रू बियरिंग आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर फार्मूला आपका क्या लगेगा, ट्रू बियरिंग इक्वल टू आपका मैग्नेटिक बियरिंग दिया गया है, मैग्नेटिक बियरिंग और डिक्लेरेशन आपका किसमें दिया गया है, वेस्ट में दिया गया है। तो यहाँ पर आपका माइनस लगाएंगे, माइनस डिक्लेरेशन। अब हम निकाल सकते हैं यहाँ से बहुत ही आसानी से। 132 डिग्री आपका दिया गया है ट्रू, यहाँ पर मैग्नेटिक बियरिंग 45 मिनट, और इसमें से माइनस करना आपको वेस्ट में डिक्लेरेशन है तो माइनस लगाएंगे साइन 10 डिग्री 20 मिनट। तो 132 डिग्री 45 मिनट में से 10 डिग्री 20 मिनट घटा दीजिए, 45 मिनट में से 20 मिनट माइनस करेंगे तो 25 मिनट तो हमारा बचेगा लास्ट में, और 132 से 10 माइनस करेंगे तो 100 यहाँ पर 22 डिग्री, यानी कि 122 डिग्री 25 मिनट आपका आंसर आ जाएगा। तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर है। यहाँ से हम इस तरह से बहुत ही आसानी से हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। या फिर कन्वर्जन पे आपको वीडियो चाहिए तो आपको नीचे लिंक में लिंक पे मिल जाएगा, नीचे आप देख लीजिएगा डिस्क्रिप्शन में। नेक्स्ट हम देखते हैं, कंक्रीट में कैल्शियम सल्फेट कार्य कर सकता है, क्या कार्य करता है, एक मंदक का। कैल्शियम सल्फेट आपका कंक्रीट में एक मंदक का कार्य करता है, रिटार्डेड का काम करता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, लकड़ी के छिद्र या रंध्रयुक्त कार्ड की सिस्टम में जो कि लकड़ी की पहचान में प्रयुक्त होता है, एक कार्ड में होते हैं कितने छिद्र होते हैं? तो 96 सी ऑप्शन सही है आपका। इसका लिंक भी टिम्बर का सारे क्वेश्चन कराए गए ऑब्जेक्टिव, वो आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। नेक्स्ट हम देखते हैं, किसमें लकड़ी की क्षति अधिकतम होती है, यानी कि चिराई जो लकड़ी का करते हैं हम कई प्रकार से करते हैं, और किस चिराई में लकड़ी का जो नुकसान होता है वो अधिक होता है, तो त्रिज्यक चिराई में। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, तारकुली यानी कि बिटुमनी पदार्थों के लिए निर्वात केशिका श्यानता मापियों का उपयोग किसका निर्धारण करने में किया जाता है? तो परम श्यानता को निर्धारण करने में किया जाता है। ये ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, किसी मेहराब के किसी भाग यानी कि सेक्शन पर बंकन आघूर्ण निम्न के बीच ऊर्ध्वाधर दूरी के बराबर होता है, तो किसके बीच? यहाँ पर आपके तीन ऑप्शन दिए गए और तीनों में से कोई से नहीं है, उपरोक्त में से कोई नहीं। डी ऑप्शन आपके इसके लिए सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, यदि प्रतिक्रिया तत्वों की कुल संख्या उपलब्ध स्थिति समीकरणों की कुल संख्या से कम हो तो कोई ढांचा आपका अस्थायित्व में होगा। डी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, यह कथन कि किसी बाह्य बल के द्वारा किया गया विक्षेप विकृति ऊर्जा के उस बल के सापेक्ष आंशिक अवकल के बराबर होता है, किस सिद्धांत के अनुसार है? तो ये ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, कैस्टिल कैस्टिग्लिएनो का द्वितीय सिद्धांत। बी ऑप्शन इसके लिए सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक आयताकार आकृति के सेक्शन के लिए आकृति गुणांक यानी कि शेप फैक्टर कितना होता है? बी ऑप्शन सही है आपका 1.5। अलग अलग आकृति के लिए शेप फैक्टर अलग अलग होता है, तो उसका भी आपको वीडियो मिल जाएगा एक अलग से। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही आंसर होगा, जो आयताकार आकृति के लिए सेक्शन आकृति गुणांक यानी कि शेप फैक्टर है 1.50 होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, यदि n संभव कब्जों की संख्या हो और t अधिकताओं यानी कि रेंडेंसीज की संख्या हो, तब स्वतंत्र यंत्रावलियों यंत्रावलियों की संख्या होगी। जब इंडिपेंडेंट जो आपका होगा मैकेनिज्म उसकी संख्या क्या होगी? एन माइनस टी। यहाँ से ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, कार्यकर प्रतिबल अधिकल्प विधि में अभिकल्प भार यानी कि डिजाइन लोड क्या होता है वर्किंग स्ट्रेस मेथड में? तो सी ऑप्शन से आपका सही आंसर है, उपयुक्त सुरक्षांक के साथ लक्षणात्मक भार। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक मेहराब जिस पर शुद्ध संपीड़न बल एक समान वितरित भार के कारण लगा है, यह आपका क्या होगा? परवलयकार मेहराब। सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं, नीचे लिखे सीमेंट से उनको चुनें जो कि ढेर कंक्रीट निर्माण यानी कि मास कंक्रीट कंस्ट्रक्शन में प्रयोग किया जा सके। मास कंक्रीट कंस्ट्रक्शन में कौन से सीमेंट का हम प्रयोग कर सकते हैं? तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, यानी कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। पहला आपका दिया अल्प ऊष्मा पोर्टलैंड सीमेंट, दूसरा आपका है पोर्टलैंड वात्या भट्टी धातुमल सीमेंट और तीसरा आपका है पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट। तो ये तीनों हम प्रयोग कर सकते हैं मास कंक्रीट कंस्ट्रक्शन में। तो सी ऑप्शन आपका सही आंसर है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। नेक्स्ट हम देखते हैं, ओलिक अम्ल को किसके निर्माण में प्रयोग किया जा सकता है? तो जल प्रतिकर्षी सीमेंट के। बी ऑप्शन आपका सही आंसर है, ओलिक अम्ल को जल प्रतिकर्षी सीमेंट के निर्माण में प्रयोग किया जा सकता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, जल योजित सीमेंट पेस्ट में केशिका रंध्र आपका क्या है, ये आपको बताना है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, आपस में जुड़े नहीं होते हैं परंतु जल जल की कुछ मात्रा इनके अंदर होती है, ये हमारे केशिका रंध्र होते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, चूना पत्थर यानी कि लाइम स्टोन को 900 डिग्री सेंटीग्रेड ताप तक गर्म कर व कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल कर अनबुझा चूना बनाने की प्रक्रिया हमारी क्या कहलाती है? तो कैल्साइनिंग करेंगे इसको हम, कैल्साइनिंग यानी कि इसको हम निस्तापन हिंदी में बोलते हैं। बी ऑप्शन आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, निम्न में से किसे अस्तरीय चट्टान कहा जा सकता है? तो मार्बल आपका है, सी ऑप्शन आपका सही आंसर है, मार्बल। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक विस्फोटक जिसमें पैंसठ परसेंट साल्ट पीटर, बीस परसेंट गंधक और पंद्रह परसेंट चारकोल होता है, यह आपका कौन सा विस्फोटक है? तो ब्लास्टिंग पाउडर, सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। बिल्डिंग मटेरियल के सारे चैप्टर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, कवर हो चुके हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में उनकी लिंक दी जा रही है तो वहां से आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन हम देखते हैं आज का, भारतीय मानक के अनुसार ईंटों की लंबाई जांचने के लिए कितने ईंटों को लिया जाना चाहिए? तो बीस ईंटों को। जब भी हम ईंटों की लंबाई की जांच करते हैं तो उसमें बीस ईंटों को हम लेते हैं सैंपल के रूप में। तो ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन हर जगह पूछा जाता है। सी ऑप्शन आपका सही आंसर है, ईंटों की लंबाई जांचने के लिए हम बीस ईंटों को लेते हैं। तो यहाँ पर आपकी ये वीडियो समाप्त हो रही है। नेक्स्ट हम दो हज़ार छह के जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है SSC JE में जो पूछे गए हैं।